देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Vodafone idea के शेयर के बारे में। तो Vodafone idea ने देखिए आपको आज गिरावट दिखाई है, ग्यारह रुपये पचास पैसे पे शेयर ने अपनी क्लोजिंग दी है, पच्चीस पैसे शेयर गिरा है, two point one three percent share में आपको तेज़ी देखने को मिली है। तो दोस्तों इस वीडियो में पूरी बात करेंगे Vodafone idea के ऊपर, क्या आपको यहाँ पे क्यों दिख रही है गिरावट, क्या यहाँ पे आपको और भी गिरावट देखने को मिल सकती है, आपको इस वीडियो में दोस्तों पूरा बताऊंगा मैं, तो आप वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलना। तो देखिए Vodafone idea ने जो आज क्लोजिंग दी है उसके मायने समझिए। सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये है कि जो ग्यारह रुपये पचास पैसे पे शेयर ने अपनी क्लोजिंग दी है वो एक इसका यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेस है। तो ये जो बेस है वो अभी फॉर्म्ड है, टूटा नहीं है, ठीक है। अब अगर आज शेयर के चार्ट पे नज़र डालते हैं तो शुरुआत में आप देखेंगे काफ़ी बढ़िया तेज़ी दिखाई थी Vodafone idea ने, और बारह रुपये पाँच पैसे का आज इसने अपना इंटरडे हाई बनाया था। लेकिन उसके बाद आप देखेंगे शेयर में आती गई गिरावट, तो बारह रुपये एक ऐसा लेवल है जिसको शेयर क्रॉस कर पाता है लेकिन टिक नहीं पाता है। और ये पहले आपको पहले वीडियोस में भी बताया था। तो यहाँ पे एक जो कंसोलिडेशन जोन है वो मुझे लगता है चल सकता है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट बात आपको समझनी पड़ेगी कि आज शेयर ग्यारह रुपये पैंतालीस पैसे चालीस पैसे का लो बनाया, लेकिन जो क्लोजिंग दी वो ग्यारह रुपये पचास पैसे पे दी। तो अपने अभी स्ट्रॉन्ग बेस पे शेयर कायम है, ये आपको समझना पड़ेगा। अब आज हुआ क्या दोस्तों कि जो सेक्टर्स चल रहे थे, आप देखेंगे निफ्टी ने तो काफ़ी बढ़िया तेज़ी दिखाई, लेकिन जो सेक्टर्स चल रहे थे वो ज़्यादा नहीं थे। आप देखेंगे आज सिर्फ IT sector और एक ऑटो सेक्टर, ये दो सेक्टर्स थे जहाँ पे बहुत बढ़िया आपको रैली देखने को मिली। बाकी सब सेक्टर्स देखिए आज आपको ढीले देखने को मिलेंगे। निफ्टी बैंक आपको लो था, आप कह सकते हैं बाकी के पीएसयू बैंक्स लो थे, मिड कैप लो था। तो यहाँ पे जो आज की रैली थी वो आपको समझना पड़ेगा कि एक पूरे ब्रॉडर मार्केट में आपको अच्छी रैली देखने को नहीं मिल रही थी, ओनली एक स्पेसिफिक सेक्टर में रैली देखने को मिल रही थी। तो यहाँ पे समझना पड़ेगा कि जो आपको Vodafone idea की तेज़ी है वहाँ पे थोड़ा-थोड़ा आपको अभी पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि देखिए जो शेयर आपको एक सीधा-सीधा चलता हुआ नज़र आया था उसके बाद यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी-थोड़ी हर बार दिखती है, ये आप पहली बार नहीं हुआ। अगर पिछले एक महीने का आप चार्ट निकाल के देखेंगे तो आप देखेंगे शेयर थोड़ा चलता है, उसके बाद एक थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आती है, then चलता है, फिर थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आती है। तो यहाँ पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आती है तो देखिए उससे कोई डरने वाली बात नहीं है, आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। ये आपको मौका मिल रहा है Vodafone idea के अंदर एंटर होने का, और यहाँ पे आप Vodafone idea के अंदर एंटर मैं कहता हूँ करिए, यहाँ से आपको मुनाफा ही होगा, ये लिख के ले लीजिए, कोई नुकसान यहाँ पे बनता नहीं है। क्योंकि देखिए जो शेयर में गिरावट आई है वो ओनली आप कह सकते हैं थोड़ा बहुत आपको ऊपर के लेवल्स में जो मिड कैप में आपको गिरावट देखने को मिली उसके कारण आई है।
यहाँ पे कोई ज़्यादा Vodafone idea में अब चिंता नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हाँ, बट यहाँ पे मुझे लगता है कि जो शेयर का स्ट्रॉन्ग बेस बना है ग्यारह रुपये पचास पैसे का, वो जब तक स्ट्रॉन्ग बेस फॉर्म्ड है यहाँ पे कोई चिंता की बात नहीं होगी। और अगर कल शेयर यहाँ से बढ़ता है, मुझे लगता है तो ग्यारह रुपये पचहत्तर पैसे के ऊपर ये बंद हो जाता है तो एक वापस से स्ट्रॉन्ग ये अपनी क्लोजिंग दे देगा। और अगर बारह रुपये के ऊपर क्लोज होने में शेयर कामयाब होता है फिर देखिए कोई बात नहीं है, शेयर के अंदर फिर तो बहुत बड़ी रैली देखने को मिलेगी। जस्ट आपको देखिए जैसे पेशेंस आप रखते हैं Vodafone idea में पहले आपने रखा होगा वैसे अभी भी आप रखिए। यहाँ से शेयर मुझे ज़रूर लगता है कि तेरह रुपये चौदह रुपये जाने का बिल्कुल दमखम रखता है और मुझे लगता है ज़रूर जाके भी रहेगा। अब यहाँ पे दोस्तों बात कर लेते हैं Vodafone idea के टेक्निकल्स की। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जानना कि शेयर में कोई बाइंग लौटी है कि नहीं। तो अगर हम देखते हैं शेयर के अंदर तो आखिरी मिनटों के अंदर भी शेयर में आपको सेलिंग प्रेशर ही देखने को मिला है। 17 sell one buy, oscillators neutral है, मूविंग एवरेज स्ट्रॉन्ग सेल दिखा रहे हैं। तो ये कोई पॉजिटिव संकेत देखिए नहीं है, सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अगर आप पूरे दिन भी देखेंगे अगर पिछले एक घंटे के अंदर तो वो सेलिंग प्रेशर था। तो यहाँ पे डेफिनेटली आप कह सकते हैं शेयर के अंदर भी आपको सेलिंग प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा बनता हुआ देखने को मिल रहा है और बाइंग बिल्कुल नहीं दिख रही है। तो ये थोड़ा सा एक नेगेटिव संकेत है। और अगर स्टॉप लॉस की बात करें तो देखिए 11.53, 11.27, 10.62 ये तीन स्टॉप लॉसेज है। रेजिस्टेंस 12.18, 12.57 एंड 13.22 ये तीन स्टॉप लॉस रेजिस्टेंस दे रखे हैं। तो अगर आपको बाइंग करनी हो तो बाय कैसे करना है, बाय करिए सीएमपी पे, target रखिए। मुझे लगता है यहाँ से आपको अगर शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडर हो तो आप साढ़े बारह रुपये तक के टारगेट्स यहाँ पे मुझे लगता है अचीव होते हुए नजर आएंगे। साढ़े बारह क्रॉस होगा तो तेरह भी जाएगा। तो साढ़े बारह से लगा के तेरह रुपये तक के टारगेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं Vodafone idea के अंदर। और जो स्टॉप लॉस है वो आपको दोस्तों मेंटेन करना है, यहाँ पे स्ट्रिक्ट मेंटेन करिएगा ग्यारह रुपये पच्चीस पैसे का कम से कम नुकसान के लिए। तो ग्यारह रुपये पच्चीस पैसे के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे आपको बाइंग करने की मैं सलाह देता हूँ। और देखिए जो इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने पहले भी यहाँ पे टाइम लगा देखा है कि यहाँ पे थोड़ा थोड़ा टाइम लगने के बाद शेयर बढ़ता है, तो वैसे मैं आपको पहले जैसे कहूँगा कि डेफिनेटली बढ़ेगा। यहाँ पे देखिए आपको हर बार जब भी गिरा है तब मैंने आपको एक ही सलाह दी है कि बाइंग करिए। हर बार गिरता है लेकिन उसके बाद ये बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। और यहाँ पे मैं आपको कह सकता हूँ कि ये जो पिक है Vodafone idea वो आपको कमा के ज़रूर देगी। बस आपको थोड़ा सा दोस्तों पेशेंस रखना है, otherwise Vodafone Idea is a great stock, आपको डेफिनेटली बाइंग करनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। तो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को शेयर भी करिएगा। Thank you friends for watching this video.